Morning children, how are you? All are fine. Very good. Did you remember what we have learned last class? Yes, very good. क्या पढ़े थे हमने लास्ट क्लास में? टाइप्स ऑफ हाउसेस। अलग अलग टाइप्स ऑफ हाउसेस पढ़े थे ना बेटा? कच्चा हाउस, पक्का हाउस, टेंट, इग्लू, बंगलो, ऐसे अलग अलग पढ़े थे ना हाउस। यस, आप लोगों को अच्छे से स्पेलिंग लर्न करना है। कच्चा हाउस की स्पेलिंग, पक्का हाउस की स्पेलिंग। ओके, आप लोगों को क्या करना है बेटा, अच्छे से कॉपी में लिखकर स्पेलिंग याद करना है, क्योंकि आप लोगों को fill in the blanks fill up करना है ना। मैच द फॉलोइंग आएंगे तो जोड़ी मिलाना है। पिक्चर देखकर आपको आइडेंटिफाई करके जोड़ी मिलाना है, मैच करना है। इसीलिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, स्पेलिंग याद करना है। कच्चा हाउस की स्पेलिंग, पक्का हाउस की स्पेलिंग, टेंट की स्पेलिंग, इग्लो की स्पेलिंग, ऐसे आप सब लोग अच्छे से स्पेलिंग लर्न करना। ओके, यस, वेरी गुड। अच्छे से पढ़ाई करना सब बच्चों को। Okay, today we are going to learn about our fourth chapter. आज हम अपना फोर्थ चैप्टर पढ़ेंगे। क्या है बेटा पाठ का नाम, लेसन का नेम? ये इनसाइड द हाउस। हमने हाउसेस पढ़े थे ना, टाइप्स ऑफ हाउसेस पढ़े थे ना। अब हम क्या पढ़ेंगे? इनसाइड द हाउस. हाउस के अंदर जो रूम होती है ना, सबके घर में अलग-अलग रूम होते हैं ना, जैसे drawing room, dining room, bedroom, study room, hall, kitchen, ऐसे सबके घर में अलग-अलग रूम होते हैं। इसीलिए आज हम लोगों को इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, अलग-अलग रूम देखना है कि उसमें आप लोगों को अलग-अलग रूम की मीनिंग क्या है, आप लोगों को अच्छे से समझना है। Okay children, what is drawing room? Drawing room क्या है? आज हम सबसे पहले क्या पढ़ने वाले हैं, इनसाइड द हाउस. घर के अंदर जो हमारे घर पर अलग-अलग रूम होते हैं, उस रूम को हम क्या नाम बोलते हैं, आज हम उसके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। Are you ready children? Yes, very good.
First one, drawing room. What is this? Drawing room. क्या बोलते हैं बेटा इसको? ड्राइंग रूम, जहाँ पर हमारे गेस्ट, गेस्ट यानी क्या है, मेहमान को हम क्या बोलते हैं? गेस्ट। हमारे यहाँ गेस्ट आते हैं ना, यस, उन लोगों को हम लोग बिठाते हैं अपने ड्राइंग रूम में। ड्राइंग रूम को लिविंग रूम भी बोलते हैं और सिटिंग रूम भी बोलते हैं। ड्राइंग रूम आप लोगों को अच्छे से समझना है। ड्राइंग रूम किसे कहते हैं? जहाँ हमारे घर पर मेहमान आते हैं उनको हम बिठा कर रखते हैं ना। यस, आप लोगों को अच्छे से कैसे रखना है रूम, अच्छे से क्लीन रखते हैं तो हमारा घर बहुत अच्छा लगता है ना देखने में। यस, आप लोगों को अच्छे से जैसे गेस्ट आते हैं, मेहमान आते हैं, उनसे कैसे बातें करनी चाहिए, रेस्पेक्ट से, है ना। और अपना सामान को व्यवस्थित भी रखना है। कोई सामान उठाते हैं अपनी जगह पर रखना चाहिए। ये सारी आदतें भी आपको सीखना है। ड्राइंग रूम किसे कहते हैं? जहाँ हमारे मेहमान आते हैं उन्हें हम बिठा कर रखते हैं ना, उस रूम को क्या बोलते हैं बेटा? Drawing room. अभी इस, इसके साथ साथ आपको ड्राइंग रूम की स्पेलिंग भी बोलना है। ओके, सब लोग बोलो इसके साथ। ड्राइंग रूम की spelling D R A W I N G. Drawing room की स्पेलिंग बोलो बेटा, R double O M, drawing room. Okay, next one, what is this? Dining room. Dining room means, dining room क्या है? जहाँ हमारे घर के, हमारे परिवार में सब लोग एक साथ बैठकर खाना खाते हैं, उस रूम को हम क्या बोलते हैं बेटा? Dining room. घर के सारे लोग एक साथ बैठकर खाना खाते हैं ना डाइनिंग रूम में। यस, क्या बोलते हैं इससे? Dining room. डाइनिंग रूम की स्पेलिंग में इसके साथ बोलो, D I N I N G, dining room की स्पेलिंग बोलो बेटा, R double O M, dining room. ऐसे आप लोगों को अच्छे से बोल बोल कर लिख कर अच्छे से याद करना है। ओके चिल्ड्रन, डाइनिंग रूम जहाँ सब लोग एक साथ बैठकर खाना खाते हैं उस रूम को हम क्या बोलते हैं? Dining room. Okay children, next one, study room. Study room means जहाँ पढ़ते हैं ना? यस, उस रूम को क्या बोलते हैं बेटा? Study room. आप लोगों को पिक्चर में दिख रहा है बहुत सारे बुक्स रखे हैं ना? यस, ऐसे सेल्फ में बहुत सारे बुक्स रखे हुए होते हैं। और जहाँ हम पढ़ाई करते हैं, सबके घर में एक स्टडी रूम भी होती है ना, उस रूम को क्या बोलते हैं बेटा? Study room. स्टडी रूम की स्पेलिंग बोलो इसके साथ। S T U D Y, study room की spelling R double O M, study room. ऐसे आपको बोल बोल कर याद करना है, लिख कर भी याद करना है। Okay children, next one bedroom. Bedroom means where we sleep. आप कहाँ पर सोते हो? बेडरूम में। ओके, बेडरूम में सोते हैं ना, उस रूम को क्या बोलते हैं बेटा? बेडरूम। ओके, बेडरूम की स्पेलिंग बोलो। B E D R double O M, bedroom. Okay, bedroom किसे कहते हैं? जहाँ सोते हैं उस रूम को क्या बोलते हैं बेटा? Bedroom. Okay, next one, what is this? Kitchen. जहाँ पर खाना बनाया जाता है उस रूम को क्या बोलते हैं? किचन। क्या बोलते हैं बेटा? किचन। वेरी गुड। सब लोगों को मिस के साथ बोलना है किचन। मम्मी आपके लिए अच्छा अच्छा नाश्ता बनाती है ना? यस, इस रूम को हम क्या बोलते हैं? Kitchen. What is the spelling of kitchen? Kitchen की स्पेलिंग बोलो। K I T C H E N, kitchen. Okay children, अच्छे से आप लोगों को लर्न करना है spelling also. Okay, next one, bathroom. हमारे घर में बाथरूम भी होता है ना, जहाँ हम नहाते हैं। यस, क्या है बेटा? What is this? Bathroom. Bathroom की स्पेलिंग बोलो। What is the spelling of bathroom? Yes, B A T H R double O M, bathroom. अभी हमने अलग अलग रूम्स पढ़े ना। यस, आप लोगों को अच्छे से ड्राइंग रूम किसे कहते हैं, डाइनिंग रूम किसे कहते हैं, बेडरूम किसे कहते हैं, स्टडी रूम किसे कहते हैं, किचन किसे कहते हैं, बाथरूम किसे कहते हैं। ऐसे ही आप लोगों को सबकी स्पेलिंग अच्छे से लर्न करना है। आप मिस ने अभी पिक्चर में आप लोगों को अच्छे से दिखाया था ना रूम्स। यस, आप लोगों को सब रूम के स्पेलिंग याद करना है। सबके घर में अलग-अलग रूम होते हैं ना। यस, हम उस रूम को क्या बोलते हैं अच्छे से समझकर स्पेलिंग याद करना है। अभी आप लोगों को जैसे आप लोगों को मैच द फॉलोइंग पिक्चर देखना है, मैच करना है, ऐसे ही फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे तो आपको स्पेलिंग लिखना है, वैसे ही पिक्चर देख के आइडेंटिफाई करना है ये कौन सा रूम है, ये कौन सा रूम है, ऐसे करके आपको पहचान कर जोड़ी मिलाना है। ओके चिल्ड्रन, किचन देखकर आप लोगों को किचन ढूंढना है, उससे जोड़ी मिलाना है। बाथरूम देखकर आपको बाथरूम में से जोड़ी मिलाना है। ऐसे ही आपको मैच द फॉलोइंग करना है, फिल इन द ब्लैंक्स करना है। ऐसे ही आपको सब अच्छे से कॉपी में लिख लिख कर करना है। ओके चिल्ड्रन, लिविंग रूम को हम क्या बोलते हैं? ड्राइंग रूम भी बोलते हैं, सिटिंग रूम भी बोलते हैं। आज हमने पढ़ा है ना जो चैप्टर, अच्छे से आप लोग लर्न करना। Okay, yes, very good, all of you learn very well. Okay children.